Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष को चुनने के लिए कथित चुनाव का खाका तैयार हो चुका है और आने वाली 17 अक्टूबर को चुनाव होगा। लेकिन उससे पहले पार्टी में न तो इस्तीफे का दौर थम रहा है और न ही दिग्गज नेताओं की नाराजगी कम हो रही है। एक तरफ ghulam nabi azad जैसे नेता ने कांग्रेस छोड़ दी, तो वहीं दिग्गज कांग्रेसी नेता anand sharma ने भी अपने पदों से इस्तीफा दे दिया था। काफी मान मनोबल के बाद भी कहा गया कि उनकी नाराजगी दूर कर दी गई, लेकिन anand sharma ने एक बार फिर से बागी तेवर अख्तियार कर लिया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री शर्मा ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के लिए डेलीगेट चुनने की प्रक्रिया पर ही सवाल उठाए हैं। sonia gandhi की अगुवाई में अध्यक्ष पद के चुनाव कार्यक्रम को मंजूरी देने के लिए हुई कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में उन्होंने केंद्रीय चुनाव प्राधिकरण के अध्यक्ष madhu sudan mistry से कई सवाल किए। कांग्रेस कार्य समिति के एक सदस्य के मुताबिक sonia gandhi ने शुरुआत में साफ कर दिया कि यह बैठक सिर्फ अध्यक्ष पद के चुनाव कार्यक्रम को अंतिम रूप देने के लिए बुलाई गई है। इसके बाद kc benu gopal ने चुनाव प्राधिकरण के अध्यक्ष madhu sudan mistry से कार्यक्रम रखने को आग्रह किया। मिस्त्री ने सदस्यों को पूरा चुनाव कार्यक्रम बताया। इसके बाद कई सदस्यों ने चुनाव कार्यक्रम पर अपनी बात रखी। सूत्रों का कहना है कि anand sharma ने AICC के delegate के चयन पर सवाल उठाते हुए कहा कि delegate का चुनाव किस तरह किया गया, ब्लॉक, जिला और प्रदेश स्तर पर कब बैठक हुई। शर्मा की दलील थी कि उन्हें कई प्रदेशों से यह शिकायत मिली है और इसको लेकर लोग अंधेरे में हैं। इस पर पार्टी अध्यक्ष ने madhu sudan mistry को स्थिति स्पष्ट करने की हिदायत दी। मिस्त्री ने कहा कि AICC delegate की सूची अध्यक्ष पद के उम्मीदवारों को उपलब्ध करा दी जाएगी। इसके बाद anand sharma चुप हो गए। बैठक के बाद मिस्त्री ने कहा कि जो सवाल उठा रहे हैं वह खुद इस प्रक्रिया के जरिए यहां तक पहुंचे हैं। कांग्रेस महासचिव jai ram ramesh ने CWC में संगठन चुनाव प्रक्रिया पर सवाल उठाए जाने से इनकार किया है। उन्होंने ट्वीट किया, कुछ संदिग्ध स्रोतों के जरिए यह कहा जा रहा है कि CWC की बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष की चुनाव प्रक्रिया और कार्यक्रम पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा, बैठक में किसी ने कोई प्रश्न या संदेह नहीं उठाया है। गौरतलब है कि जम्मू और कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री ghulam nabi azad ने पहले कांग्रेस में अपने पदों से इस्तीफा दिया, बाद में उन्होंने पार्टी भी छोड़ दी। उन्होंने आरोप लगाया था कि कांग्रेस नेतृत्व आंतरिक चुनाव के नाम पर धोखा दे रही है, जबकि G-23 के अहम सदस्य anand sharma ने भी हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए संचालन समिति के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। उसके बाद से ही उनकी नाराजगी जारी है। Bureau report, news of India.